डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 5 का मैथ बुक है, चैप्टर 6 एक्सरसाइज 38। तो लास्ट वीडियो में मैं आप लोगों को इस एक्सरसाइज का 15 नंबर क्वेश्चन तक Solve करके मैं दे चुका हूं। तो आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 से उसके आगे 20 तक है तो उसको Solve करते हैं। यह है क्वेश्चन नंबर 16। तो इसमें क्या कह रहा है, Rekha uses three by four इतना पार्ट जो है वह किचन गार्डन का सब्जी उगाने के लिए उपयोग करती है। एक मान लीजिए कि ज़मीन है, उसको इतना पार्ट वो सब्जियां उगाने के लिए उपयोग करती है। इतना बाय इतना, one by three of this part is used for growing tomatoes. तो उस सब्जी में जितने प्रकार की भी सब्जी उगाती है तो उस पार्ट जो थ्री बाई फोर टोटल पार्ट जो है तो उसका थ्री बाई फोर में वो सिर्फ टमाटर उगाने के लिए इतना पार्ट यूज करती है, बाकी में दूसरी सब्जियां उगाती है। If the kitchen garden is hundred square metres, how much is used for growing tomatoes. तो अगर वो टोटल ज़मीन जो है इतना मीटर है, 100 मीटर स्क्वायर है, तो फिर वो सिर्फ टमाटर उगाने के लिए कितना उपयोग करती है। तो यहाँ पे हम लोग निकालते हैं, पेपर ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, एक्चुअली आपको क्वेश्चन नहीं दिखेगा, मैं यहाँ पे लिख के बतलाते जाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले किचन गार्डन का जो एरिया है उसको लिख लेते हैं। Total area, total area of kitchen garden, kitchen garden equal to हो गया 100 मीटर स्क्वायर। स्क्वायर मीटर जो वहाँ लिखा हुआ है हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। उसके बाद यूज्ड हुआ, सबसे पहले कितना यूज्ड हुआ, used area for growing vegetables, for growing vegetables कितना पार्ट यूज हो गया, three by four, three by four of, तो टोटल का उतना पार्ट, तो टोटल कितना हो गया 100, तो कितना हो गया three by four into hundred, तो ये कट जाएगा 25 बार में, तो 25 थ्री जा सेवेंटी फाइव मीटर स्क्वायर, तो इतना यूज हो गया। तो यहाँ पे टोटल एरिया यूज हो गया, इतना जो है वेजिटेबल में यूज हुआ, तो इतना जो फ्रैक्शन में दिया हुआ वेजिटेबल्स, तो यहाँ टी होगा। तो स्पेलिंग कहीं मिस्टेक होता है तो आप लोग थोड़ा ध्यान रखेंगे, ऐसा नहीं कि जो हम लिख के दिए कहीं मिस्टेक है तो वही फिर लिख लिए, वही नहीं, आपको थोड़ा सा ध्यान भी रखना है क्योंकि आप लोग स्टूडेंट हैं। तो यहाँ पे ये पार्ट जो है यूज होता है, तो इसका मतलब है कि इतना मीटर स्क्वायर यूज हुआ। अब जो है तो ये टोटल पार्ट हो गया। अब इसका जो है टमाटर उगाने के लिए इसमें से वन बाई थ्री का यूज होता है, यूज्ड एरिया। अब यहाँ पे हम लिखते हैं यूज्ड एरिया फॉर टोमेटोज, ठीक है, टोमेटोज के लिए टोमेटोज के लिए कितना पार्ट यूज हुआ, वन बाय थ्री, तो इतना पार्ट का वन बाय थ्री होगा, मतलब one by three of seventy five. अब जो है इसका कितना एरिया निकल जाएगा, वन बाय थ्री ऑफ मतलब मल्टीप्लाई सेवेंटी फाइव, तो ये कट जाएगा इससे ट्वेंटी फाइव बार में, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव हो गया, कट गया। तो इसका मतलब है कि ट्वेंटी फाइव मीटर स्क्वायर एरिया जो है, एरिया टोमेटोज के लिए उपयोग हुआ, यही आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 17। यह है क्वेश्चन नंबर 17 और इसमें कह रहा है एक्सप्रेस रुपीज़ फाइव ट्वेंटी फाइव पैसे, तो रुपीज़ यहाँ फाइव दिया हुआ है और पैसे ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है as a fraction of rupees twenty six और ट्वेंटी फाइव पैसे। तो यहाँ पे एक पार्ट ये दे दिया है, एक पार्ट ये दे दिया है, तो फ्रैक्शन में बनाने के लिए कह रहा है। तो आप समझ लीजिए कि फ्रैक्शन के जो डिनोमिनेटर होता है वो टोटल पार्ट वो होता है और उसका जो पार्ट होता है वो ऊपर में होता है नोमिनेटर, तो ये नीचे हो जाएगा, ये ऊपर लिखा जाएगा। उसके बाद जो है उसको काटने के बाद जो नंबर आएगा वही इसका फ्रैक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये 17 हो गया और इसमें रुपीज़ फाइव और ट्वेंटी फाइव पैसे ये दिया हुआ है, एक पार्ट हो गया आपका ये। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं रुपीज़ फाइव पॉइंट टू फाइव, या फिर इसको अगर फ्रैक्शन में लिखना हो तो इसको इस तरह से लिख सकते हैं, फाइव ट्वेंटी फाइव बाय पॉइंट को हटा दिए और पॉइंट के बाद दो नंबर है तो वन दे के दो जीरो लगा देंगे, इस तरह से लिख सकते हैं। और इसका दूसरा पार्ट दिया हुआ है रुपीज़ ट्वेंटी सिक्स और कितना पैसा है, ट्वेंटी फाइव पैसे, ट्वेंटी फाइव पैसे। तो ये जो है ये दूसरा पार्ट दिया हुआ है, हम इसको कैसे लिख सकते हैं, rupees twenty six point two five, और इसको इस तरह से भी बना सकते हैं फ्रैक्शन में। तो कैसे बन जाएगा ये पूरा, इसको नंबर लिख लेते हैं twenty six twenty five by point के बाद दो नंबर है तो वन दे के दो जीरो करेंगे, तो ये दो पार्ट आ गया। अब इसको ऊपर रखेंगे, इसको नीचे रखेंगे, तो मतलब इसको इससे हम डिवाइड देंगे। तो इसको डिवाइड देने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इस तरह से कर सकते हैं, two five two five by hundred divide twenty six twenty five by hundred. तो हम लोग डिवाइड कैसे देते थे, तो डिवाइड देते थे फर्स्ट जो पार्ट होता था उसको सेम टू सेम रख देते थे और सेकंड पार्ट को मल्टीप्लाई करके इस तरह से उसको उलट देते थे, ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी फाइव ये हो गया, ये तो कट गया। अब इसको, इसको काटना है, फाइव से कटेगा तो फाइव से काट लेते हैं, किस तरह से कटेगा, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो गया यहाँ से, तो यहाँ वन बच गया, यहाँ टू, तो फाइव टू जा टेन हो गया, और यहाँ पे टू रह गया तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, इतने बार में ये कटा। और यहाँ पे इसको काटेंगे तो ये फाइव वन जा फाइव हो गया और टू जाएगा, टू जाएगा नहीं तो जीरो आ जाएगा, फिर ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ये इतने बार में कट गया। अब यहाँ पे ये नंबर ये आ गया तो ये इतना बार में कटा तो ये फिर फाइव से इतने ही बार में कटेगा, वन हंड्रेड फाइव ये कट गया। और वन हंड्रेड फाइव जो है वो कटेगा ट्वेंटी वन फाइव जा वन हंड्रेड फाइव होता है, तो ट्वेंटी वन का टेबल से वन हंड्रेड फाइव तो कट रहा है, इससे काट देते हैं इसको फाइव बार में, ये कट गया तो आया कितना वन बाय फाइव, ऊपर में कुछ बचा नहीं तो वन बचा फाइव। तो इसको जो है फ्रैक्शन रूप में ये फ्रैक्शन रूप हो गया, तो सेवनटीन का आंसर ये हो जाएगा।